हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. छात्र लगातार मांग कर रहे हैं कि यूपी टेट की परीक्षा जो तेईस जनवरी को होनी है, इस परीक्षा को टाल दिया जाए। 21 लाख अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होने वाले हैं। छात्रों ने मांग की है कि कोविड के मद्देनज़र टाल दी जाए यूपी टेट की परीक्षा। इसी बीच एक और बहुत बड़ी खबर आ रही है, अभी मैं आपको आगे वीडियो में दिखाने वाला हूं। युवा मंच के संयोजक राजेश सचान का कहना है कि अगर सरकार छात्रों की इतनी हितैषी है तो पहले वो शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करे। हालात ठीक नहीं हैं, कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है, ऐसे में यूपी टेट का आयोजन कराना औचित्य नहीं है। और आपको पता ही है दोस्तों कि चुनाव से पहले शिक्षक भर्ती नहीं होनी है, तो इस कंडीशन में यूपी टेट कराने का छात्र विरोध कर रहे हैं। इसी बीच बहुत सारे छात्र ये भी कह रहे हैं कि हम कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं, हम इस कंडीशन में परीक्षा कैसे देंगे। कोरोना के केस लगातार बढ़ते जा रहे हैं और अड़तीस गुना केस बढ़ गए हैं चार सप्ताह में, और लगातार कोविड का जो ग्राफ है वो बढ़ता जा रहा है। ढाई लाख से अधिक मरीज डेली के हिसाब से अब देश में आने लगे हैं। उत्तर प्रदेश में भी लगातार कोविड के मामले बढ़ते जा रहे हैं। इसी बीच चुनाव आयोग ने जो राजनीतिक पार्टियों पर पाबंदी लगाई थी कि 15 जनवरी तक कोई भी वो रैली नहीं कर सकेंगे, इस प्रतिबंध को बढ़ाकर 22 जनवरी तक कर दिया गया है। 22 तक रैली और रोड शो पर पाबंदी है। चुनाव आयोग ने कोरोना संक्रमण को देखते हुए प्रतिबंध को और आगे बढ़ा दिया है। लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है जो आप यहां पर देख सकते हैं, यूपी तक से कोरोना वायरस के मद्देनज़र 23 जनवरी तक उत्तर प्रदेश के सभी स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए गए हैं। तो सभी स्कूल और कॉलेज 23 जनवरी तक बंद कर दिए गए हैं। 23 जनवरी को ही यूपी टेट की परीक्षा भी है। देख सकते हैं नवनीत सेंगल जी ने यहाँ पर ट्वीट करके जानकारी दी है कि school and college to remain close in UP till तेईस जनवरी 2022। उन्होंने सेंगल जी कौन है, आप यहाँ देखिए इनका ट्विटर आईडी, ये हैं additional chief secretary Uttar Pradesh government में, और इन्होंने बताया है कि तेईस जनवरी तक सब कुछ बंद है। इसी बीच प्रशांत किशोर पांडे जो कि न्यूज़ 18 के रिपोर्टर हैं, इन्होंने भी ट्वीट करके बताया है कि उत्तर प्रदेश में तेईस जनवरी तक समस्त स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे। ये तो क्लियर हो गया है कि यूपी में तेईस जनवरी तक स्कूल और कॉलेज को बंद कर दिया गया है, लेकिन दोस्तों अभी तक यूपी टेट पर फाइनल फैसला नहीं हुआ है कि कैंसिल ये एग्जाम होने वाला है। अभी तक यूपी टेट तेईस जनवरी को ही प्रस्तावित है, एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहे हैं, लेकिन लगातार अब मांग होने लगी है छात्रों के द्वारा कि यूपी टेट को भी कैंसिल किया जाए। जिस तरह से लगातार कोविड के मामले बढ़ रहे हैं और तेईस जनवरी तक सब कुछ बंद कर दिया गया है, चाहे वो स्कूल हो या कॉलेज हो, तो यूपी टेट को कराना इस कंडीशन में ठीक नहीं होगा। आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्या आप तेईस जनवरी को यूपी टेट देना चाहते हैं या आप भी चाहते हैं कि एग्जाम को और आगे बढ़ा दिया जाए? कमेंट करके आप अपनी राय जरूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा दोस्तों।